Hello UPSC aspirant, और कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सबकी पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी चल रही होगी। आज हम लोग बात करने वाले हैं औसत चैप्टर के PYQ सेशन की, मतलब जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हैं उनकी बात करेंगे। ईयर वाइज हम क्वेश्चन उठाएंगे और लगभग आज हम पाँच से छः क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन है 1997 का। एक बात बता दूं, इसके पहले जितने सेशन आए हैं अगर आप उसको बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो आपको PYQ में बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। तो Average के जितने सेशन आए हैं प्लीज़ ज़रूर उसको देखिएगा। ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दे रहा हूँ, ज़रूर देखिएगा। ठीक है, चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है जिसमें लिखा है पाँच व्यक्तियों के एक परिवार में प्रति व्यक्ति औसत आय एक हज़ार रुपये प्रति माह है, मतलब मास है। उसी परिवार के प्रत्येक व्यक्ति की औसत आय क्या होगी यदि किसी एक व्यक्ति की आय में बारह हज़ार प्रतिवर्ष की वृद्धि हो जाए। अब ये कह रहा है बारह हज़ार प्रतिवर्ष की वृद्धि हो जाए और पांच व्यक्तियों की जो मासिक आय है वो कितना है, औसतन एक हज़ार रुपये है। तो हमने याद है कि हम टोटल मेथड पे जाते थे, तो टोटल मेथड में क्या करेंगे, फाइव मल्टीप्लाइड बाई वन थाउजेंड, तो इसका मतलब हो गया फाइव थाउजेंड रुपीज़ क्या होगी, टोटल इनकम होगी उसके परिवार की हर महीने। सीधी सी बात है क्योंकि पांच व्यक्ति हैं और हर एक व्यक्ति एक हज़ार रुपये माह कमा रहा है। ठीक है, थोड़ा सा स्पीड से चलेंगे क्योंकि ऑलरेडी सभी कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं, ये PYQ है। आगे उसी प्रकार अगर एक व्यक्ति है वो उसकी बारह हज़ार रुपये बढ़ जाती है, से बढ़ जाती है, जिसका मतलब ये हुआ वो बारह हज़ार रुपये कमाएगा। कितना कमाएगा, बारह हज़ार रुपये, लेकिन बारह महीने में कमाएगा। प्रतिवर्ष की बात हो रही है ना, एक वर्ष में बढ़ जाए। तो अगर इसको काट दें तो अगर एक महीने की बात करें तो हर एक महीने में एक हज़ार रुपये एवरेजन बढ़ जा रहा है। ठीक है, तो अगर पाँच और एक ये दोनों जोड़ लें तो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ अब क्या हो जाएगा, हर महीने इनकम होने लगेगी पूरे परिवार की। अब ये सवाल यही पूछा रहा है कि उसी परिवार के प्रत्येक व्यक्ति की औसत आयु क्या होगी। तो सीधी सी बात है, अब कुल इनकम कितनी है, छः हज़ार। पहले कितनी होती थी, पाँच हज़ार, अब एक हज़ार इसकी वजह से हर महीने बढ़ गया है। तो प्रति माह की बात कर रहा है ना, क्या होगी, तो सीधी सी बात है। और कितने लोग हैं, पाँच ही लोग हैं, तो सौभाग्य दे दीजिए, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड। ठीक, सीधी सी बात है, और ऑप्शन इज करेक्ट। कोई दिक्कत, बहुत ईजी था, कॉन्सेप्ट जरूर कर लीजिएगा, बहुत इजी होगा ये सब क्वेश्चन आपको एकदम हलवा लगेंगे। ठीक है, <laughs> चलिए क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। कब आया था, 1998 में। क्वेश्चन क्या कहता है, तीन वार्षिक परीक्षाओं में जिनमें प्रत्येक का कुल योगांक 500 है। ठीक है, तीन वार्षिक परीक्षाएं हुई हैं जिसमें प्रत्येक का कुल योगांक कितना है, 500 है। एक विद्यार्थी को प्रथम एवं द्वितीय वार्षिक परीक्षाओं का औसत अंक 45% और 55% प्राप्त हुए हैं। ठीक है, 60% का समग्र औसत प्राप्त करने के लिए उसे तीसरी वार्षिक परीक्षा में कुल कितने अंक पाने की आवश्यकता होगी।
एक व्यक्ति है जो कुल मिला के 500 नंबरों का पेपर दे रहा है, हर बार पहले और दूसरे में उसे 45 और 55 परसेंट मिले। वो ये सोच रहा है कि तीसरे में ऐसा करूँ कि जिससे मेरा एग्रीगेट मतलब टोटल हमारा 60 परसेंट बन जाए। और फर्स्ट ईयर उसने कितना पाया था? 45, सेकंड ईयर 55, तो थर्ड ईयर वो 60 लाने की कोशिश कर रहा है। तो कितना वो मार्क्स ले आए जिससे क्या हो वो आराम से उस 60 परसेंट को कर दे। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। तो उस व्यक्ति को क्या करना है, कुल मिला के मैं मानता हूँ एक परीक्षा में अगर 500 है तो कुल तीन ऐसी परीक्षाएँ होंगी, मतलब कुल मिला के 1500 नंबर का पेपर होगा। और उसमें कितना उसको पाने की लालसा है, 60 परसेंट। टोटल पे जाइए, सीधी सी बात, तो हम काट देंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टीन सिक्स नाइन नाइन्टी, है ना। तो 900 नंबर उसको लाने ज़रूरी है। तो वो पाया कितना है, ठीक है। तो अगर पहली परीक्षा की बात करें तो 45 परसेंट, तो पहली बार जब 500 नंबर का दिया था तो उसने कितना पाया, 45 परसेंट मार्क्स पाए थे, ठीक है। तो ये लगभग हो गया 225, ठीक है। उसके बाद जब वो सेकंड बार किया तो उसको कितना मिला, 55 परसेंट, है ना। तो वो क्या करेंगे, इसी 500 का हम लोग कितना निकालेंगे, 55 परसेंट। तो ये कितना आ जाएगा, ये लगभग आ जाएगा 275, ठीक है। कोई दिक्कत, इन दोनों को जोड़ लीजिए, अगर इन दोनों को जोड़ लें तो ये हमारा आ जाएगा 500 और इसको माइनस कर दीजिए तो बचा कितना, 400। मतलब उसको इस बार परीक्षा में कम से कम 400 नंबर लाने होंगे, तभी वो क्या पाएगा, 60 परसेंट अपना बना पाएगा। और यही ऑप्शन सही है, क्योंकि 900 नंबर तो टोटल चाहिए और 500 ये लोग ला चुके हैं, 400 चाहिए, सीधी सी बात है। कोई दिक्कत। चलिए अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री, कब की बात है ये, 2007 की। एक कार्यालय में 100 कर्मचारियों का औसत मासिक वेतन 16,000 है। प्रबंधन ने प्रत्येक कर्मचारी के वेतन में 5% वृद्धि की वृद्धि की, परंतु प्रत्येक कर्मचारी को पहले मिलने वाला आठ सौ रुपये का मतलब जो भत्ता मिल रहा था उसको बंद कर दिया। देखो इसका सीधा सीधा मतलब है 100 कर्मचारी हैं और माना जा रहा था कि औसतन मासिक वेतन सोलह हज़ार है, लेकिन प्रबंधन ने क्या कहा कि हम पाँच परसेंट आपका वेतन वृद्धि कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो आपको पहले भत्ता मिलता था आठ सौ रुपये वो कम कर देंगे, तो नया औसत आपको बताना है, ठीक है। तो चार ऑप्शन दिए हैं, आइए देखते हैं कि अब इनका नया औसत क्या हो जाएगा, ठीक। तो सबसे पहले किस पे जाना है, टोटल मेथड पे। चलिए आइए देखते हैं। देखो इस क्वेश्चन में क्या है कि कुल मिला के सोलह हज़ार रुपये मासिक इनकम थी, पाँच परसेंट से बढ़ाया गया। कितने से बढ़ाया गया, पाँच परसेंट से। तो अब बताइए सोलह हज़ार का पाँच परसेंट कितना होता है, बटे सौ कर दीजिए, काट दीजिए इसको, तो यह जाएगा सोलह पंचे अस्सी, मतलब आठ सौ रुपये, ठीक है। अब ये बताइए पाँच परसेंट अगर बढ़ाया गया उसका इनकम, अगर पाँच परसेंट से बढ़ा दी गई तो सीधी सी बात है उसकी कुल वृद्धि कितनी हो रही है, आठ सौ रुपये। और फिर से आप क्या कर रहे हो, आठ सौ रुपये उसका भत्ता भी बंद कर दे रहे हो, तो नया औसत तो वही सोलह हज़ार ही रहेगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। ठीक है, सीधी सी बात, बहुत इजी क्वेश्चन था। ठीक, चलिए अब आगे अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, ध्यान से सुनिए। यदि आपने प्रथम तीन परीक्षणों में किसी छात्रा का औसत प्राप्तांक एन है, ठीक है, एन अंक है, और वह अपने चौथे परीक्षण में पिछले औसत प्राप्तांक से बीस अंक, अंक अधिक प्राप्त करती है, तो प्रथम चार परीक्षाओं का औसत प्राप्तांक ज्ञात कीजिए। ठीक है, सीधी सी बात है, बेसिक सा सवाल है, ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है। सवाल में यही कहा गया है कि पहले तीन परीक्षाओं में अगर उसका औसत अंक एन है, तो अगले अगर चौथे में वो पिछले औसत प्राप्तांक से बीस अधिक पाती है, तो कुल चारों का कितना होगा औसत। सीधी सी बात है, आइए देखते हैं कैसे करेंगे। अब देखिए, पहली तीन परीक्षाओं का औसत कितना है एन, तो टोटल पे जाते हैं तो N plus N plus N, तो शुरुआत में थ्री एन हो गया। ठीक है, अब चौथी बार वो क्या पा रही है, एन तो पाएगी ही, लेकिन प्लस ट्वेंटी भी तो पा रही है, बोलिए ना, यही तो बात है सवाल में। सवाल में क्या कहा कि वो शुरुआत के तीन परीक्षणों में छात्रा का औसत प्राप्तांक एन है, तो मतलब अगर टोटल पे जाएं एन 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 तो थ्री एन तो यहाँ मिल रहा होगा, और चौथे वर्ष में एन तो पाई है लेकिन उससे ज़्यादा बीस और पा रही है, सीधी सी बात है। तो अगर इसको हम जोड़ लें तो कितना आ जाएगा, फोर एन प्लस ट्वेंटी, और इसको कितने से डिवाइड करना पड़ेगा, सीधी सी बात है फोर से, क्योंकि अब टोटल चार वर्ष है, मतलब चार परीक्षण है। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम लोग, फोर कॉमन ले लेते हैं तो आ जाएगा एन प्लस फाइव और डिवाइड बाई फोर, काट देंगे तो एन प्लस फाइव बचेगा, यही आपका उत्तर होगा। ठीक है, बहुत ही बेसिक सा सवाल था, मुझे लगता है आपको समझ में ज़रूर आया होगा। अगली बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। देखिए यहाँ पे बात हो रही है एक बटालियन में एक हज़ार सैनिकों के लिए एक महीने का भोजन था, दस दिन बाद एक हज़ार अतिरिक्त सैनिक शामिल हो गए, तो बचे हुए भोजन में सैनिकों ने अपने काम, अपना काम कितने दिन और चला सकेंगे, यही सवाल है। कब आया, यूपीएससी दो हज़ार तेरह में प्रश्न आया था। अब देखिए इस सवाल को, इस सवाल का एक इसी टाइप का क्वेश्चन मैंने कराया था, अगर आपने वो देखा हो तो वहाँ पे आपने बेसिक्स किए होंगे, तो ये क्वेश्चन आपके लिए कुछ भी नहीं है। तो आइए देखते हैं कैसे करेंगे। ऐसे क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, कुल मिला के कुल सैनिक देख लीजिए। कुल सैनिक कितने हैं, दो हज़ार, क्योंकि दस दिन बाद सैनिक आ गए। तो ये बताइए दो हज़ार सैनिकों के लिए दस दिन बाद आए हैं तो कुल कितना दिन बचा होगा अब एक महीने में, बीस दिन, सीधी सी बात है।
तो एडिशनल कितना आया है वो नीचे लिख लीजिए, हमेशा यही करिएगा, दो हज़ार ऊपर लिखिएगा बराबर जितना दिन बचा वो लिख लीजिए। उसके बाद एडिशनल कितना है, एक एक हज़ार, तो सीधी सी बात है कितना दिन बचेगा इसी को सॉल्व करना है। ठीक, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, पहले इसको काट देते हैं तो ये हो जाएगा two D equal to twenty, D equal to, अगर इसको हम सॉल्व करें डी इक्वल टू आ जाएगा टेन, क्योंकि इधर टू जाएगा तो ट्वेंटी को डिवाइड करेगा बचेगा टेन। तो मतलब कितने दिन बचे रहे, अब कितने दिन का भोजन बचा होगा, सिर्फ दस दिनों का। ठीक है, बहुत ईजी है। क्या करेंगे फिर से देख लीजिए, कुल कितने सैनिक हो गए वो लिख दीजिए, जो अतिरिक्त सैनिक आए हैं उसके बाद कितने नंबर बचे हैं, कितने दिन बचे हैं ये लिख लीजिए। नीचे पहले कितने सैनिक थे वो लिख दीजिए। अब जो एडिशनल आए हैं, सॉरी एडिशनल कितने आए हैं, एक हज़ार, तो जो एडिशनल आए हैं उनकी वजह से कितने दिनों की संख्या पे असर पड़ेगा, बस यही लिख दीजिए, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, चलिए आज का लास्ट सवाल करेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है। फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप सभी से, जाके प्रीवियस सेशन ज़रूर कर लीजिएगा, बहुत अच्छे हैं। ठीक है, बहुत अच्छे हैं, आपको आराम से कहीं दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, चलिए आइए सवाल सॉल्व करते हैं। देखिए 2016 का प्रश्न है, पाँच सदस्यों वाले परिवार में तीन वर्ष पूर्व सभी सदस्यों की आयु का योग अस्सी था। ठीक है, इस प्रकार इस परिवार की तीन वर्ष पूर्व जो औसत आयु थी आज भी वही है, क्योंकि इस अवधि में एक शिशु की वृद्धि हुई है। तो शिशु की उम्र ज्ञात कीजिए। इस टाइप के भी हम लोग क्वेश्चन किए हैं, लेकिन इस क्वेश्चन की थोड़ी सी लैंग्वेज अलग है, इसीलिए पीवाईक्यू क्वेश्चन जब करते हैं तो वो क्या होता है, जो भी चीज़ें छूट रही हैं वो पूरी हो जाती हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे करेंगे। सवाल कह रहा है कि पाँच सदस्यों वाले परिवार में तीन वर्ष पूर्व सभी सदस्यों की आयु का योग कितना था, अस्सी वर्ष था। ठीक है, कह रहा है तीन वर्ष पूर्व जो औसत आयु थी आज भी वही है, मतलब अगर देखा जाए तो तीन वर्ष पूर्व भी बाद भी आज भी वही हाल है, मतलब अस्सी आज भी है, क्योंकि इस अवधि में एक शिशु की वृद्धि हुई है। अब मुझे ये बताइए, अगर शिशु तीन साल पहले हुआ होगा, तीन साल पहले हुआ होगा, ठीक है, तब तब तो सीधी सी बात है Average बढ़ जाता, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो शिशु इसी वर्ष हुआ रहा होगा, इस वजह से क्या हुआ है जो Average में कोई परिवर्तन नहीं आया है। Average में परिवर्तन कब आता है, जब नंबर ऑफ संख्या बढ़ जाती है, लेकिन संख्या बढ़ी ही नहीं है क्योंकि यह बच्चा अभी ही पैदा हुआ है इसी साल, इसीलिए चुपचाप एक वर्ष ही माना जाएगा, क्योंकि जहाँ कहे छः महीने छः महीने ये तो ऑप्शन गलत ही होगा क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता। ठीक, तो दो वर्ष और एक वर्ष में कन्फ्यूजन था, लेकिन दो वर्ष भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ तीन वर्षों की बात हो रही है।
ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन गलत हो गया। तो बचा क्या आपका, सिर्फ एक वर्ष, यही ऑप्शन सही है। क्यों सही है? क्योंकि यही कहा जा रहा है अगर तीन वर्ष पहले भी वही थी, आज भी वही है, तो सीधी सी बात है परिवार की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं हुआ होगा, अंत वर्ष में हुआ होगा, जिससे एक वर्ष से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, तो मुझे लगता है आपको ये ऑप्शन समझ में आया होगा। बिल्कुल, तो आज के ये छः क्वेश्चन थे PYQ के। इसके बाद एक क्लास और आएगी जिसमें उसमें जितने क्वेश्चन बचे होंगे वो सब हम लोग कर लेंगे। ठीक है, तो इसके पहले जाके सभी सेशन देख लीजिएगा, Average में आपको कहीं से दिक्कत नहीं आएगी, इतनी गारंटी कह रहा हूँ। ठीक है, काफ़ी क्वेश्चन, लगभग वहाँ पे फोर्टी प्लस क्वेश्चन हमने किए हैं और लगभग है ना फोर्टी प्लस क्वेश्चन, और आज हमने सिक्स क्वेश्चन PYQ के और लगभग दस क्वेश्चन और होंगे जो हम लोग करेंगे। तो अब आप एक सोचिए ना, एक सेशन में हमने इतने क्वेश्चन कर लिए, सिर्फ Average पे सब कुछ मिल गया ना, PYQ मिल गया, कॉन्सेप्ट मिल गया, सब कुछ, और क्या चाहिए। प्लीज़ जाके उसको ज़रूर देखिए, आपको मज़ा आएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन में जुड़ने के लिए।